हेलो एवरीबडी वेल काम टू यूनिट ट्वेंटी आज की यूनिट का टाइटल है ड्रॉप बाई ड्रॉप ड्रॉप बाई ड्रॉप का मतलब होता है पानी की बून पे बून मदो लीव्स मादो पढ़ना है इसको मादो लीव्स इन भज्जू आ स्मॉल विलेज इन राजिस्थान मादो नाम का इक लड़का है कहाँ पे रहता है चोटे से गाउ में जो कहाँ पे है राजिस्थान इक इस हाडलिय विलेज बोलना भी बड़ा मुश्किल है All you see is sand all around मतलब गाओं भी नहीं है गाओं होता तो घर वगेरा होते न घर वगेरा भी नहीं है बोले यहाँ पे केवल sand है मट्टी दूल One can see some houses when the sand does not blow लोगों को house भी कब दिखते हैं जब मिट्टी ब्लो नहीं करती है blow मतलब यह रेगिस्तान है रेगिस्तान में धूल एकदम चलती न अगर वो नहीं चलती है तभी कोई कोई थोड़े बहुत घर दिखते हैं Everyone in Mado's family is upset सारे के सारे लोग जो Mado's के घर में है वो upset है Every summer there is water scarcity scarcity का मतलब होता है कमी बोलते ना पानी की कमी है तो यहाँ पे क्या होता है Mado's के घर में हर summer में गर्मी के समय पानी की किल्लत हो जाती है This year it is worse बहुत बेकार It did not rain at all बताओ बारिश ही नहीं हुई पूरे बारिश के महीने में उनके बारिश नहीं हुई His mother and sister have to walk a longer distance to fetch water कितनी शरम की बाते बुले इनकी मम्मी को और बेहन को बहुत लंबी आत्रा करना पड़ता है थोड़ा सा पानी लाने के लिए As the nearby pond has also dried उनके घर के पास में जो तलाब था वो भी सूख गया पानी की बड़ी किल्लत आ गई Each day they spend hours just to get four pots of water गंटो लग जाता है तब जाके चार घड़ा पानी मिलता है While walking on the hot sand ऐसा भी नहीं की सरल रस्ता है कहां से जाना है तपती हुई धूल पे जाना है Their feet burn and bluster just cannot be avoided पूरे के पूरे उनके पैर जल जाते हैं और बहुत दिक्कत है नंगे पाउं जाते हैं देख लो देख लो आप पिक्चर देखके समझ जाओंगे देखो ये चार घड़ा पानी लाने के लिए इनके कितने पैर जल रहे हैं और वहाँ पे पैरों में छाले पड़ रहे हैं बहुत दिक्कत है भाईया ग्रेगिस्थान है न When the train carrying water comes They are very happy क्या हुआ एक train आई उसमें पानी भरा है जैसे पानी के tanker आते न ऐसे यहाँ पे पानी की train आई Mother's father goes to fetch water in his camel cart किस पे चलेगे वो उट की जो गाड़ी है वो लेके चलेगे पानी लेने के लिए But this does not happen often जैसे आपके घर में पानी का tanker कभी कभी आता है ऐसे यह पानी की train बहुत कमाती है हर बार नहीं आती People keep waiting days and days for water पानी के लिए लोग कई कई दिन इंतजार करते हैं Some people collect rain water कई लोग तो बारिश का पानी कट्टा करते हैं This is done by special method by making tanks देखो वो घर के सामने क्या बना देते टाका बना देते ताकि वहाँ पे पूरा बारिश का पानी इस्टोर हो जाए Do you know what a tanka is? How it is built? कुछ नहीं है आप पूरा का पूरा एक घर के सामने गड़ा खोद तो जैसे तलाब होता है ना ऐसा तो उसी को बोलते हैं टाका To build a tanka A pit is dug on the courtyard and it is made of पुका वही बता रहा है वो कि क्या करते हैं वो एक पूरा का पूरा तालाब खोद देते हैं घर के आंगन में The tank is kept covered with a lid और उसके उपर फिर जब बारिश खतम हो जाती है तो एक धककन लगा देते हैं The roof of the house is made slopping जो घर के उपर छट रहती है ना वो इस तरह से design होती है कि पूरा का पूरा छट का पानी भी इसी टाके के अंदर जाए So that the rain water collected here flows through a pipe into a tank पानी जो छट का है वो पूरा इसी टाके के अंदर जाएका A sieve is attached to the mouth of the pipe sieve वही समझ लो ऐसा pipeline है So that no dirt goes into the टाका ये जो छटनी समझते हैं अब छटनी एक छटनी लगा देते हैं ताकि pipe में से जितना भी पानी जाएगा वो एकदम छटन के जाएगा मिट्टी वगेरा नहीं जाएगी This water is used for drinking after it is clean और फिर वो पानी को छान लिया ना अब उसमें fit curry वगेरा डालके और उसको साफ करके पी लेते हैं Sometimes मादो is allowed to take water from one of the taakas of the village कई बार ये लोग दूसरे को भी पानी बाट देते हैं देखना अब ध्यान से समझना Think What are the difficulties people face due to scarcity of water पानी नहीं होने की वज़े से कित्ती दिक्कत है कितनी problem है इत्ती दूर जा रहे कई मील जाते हैं तब उनको पानी मिलता है Who fetch water in mother family कौन ले क्या आता है Sister and mother Water collected is mostly used for drinking Why? क्यों किया जाता है Because पानी पीने के लिए भी अवेलेबल नहीं होता है Is rain water collected in your house If yes How? वैसई अब अपन बना रहे हैं क्या Drainage जो नाली वगेरा जाती है न वो बना रहे है तो उससे अपने को फाइदा होता है कि water collection हो जाता है Can there be any other method of collecting water बहुत सारी method हो सकती है आप सब दूर से पानी कट्टा करते चलो कोई दिक्कत नहीं Just like मादो Sohal also faces water scarcity जैसे मादो को problem आई ऐसी Sohal को भी problem आई उनके घर में She lives in Bhavnagar Water is supplied only for half an hour in a day देखो मादो के घर में तो आता ही नहीं है पानी इसके यहाँ पे इत्ता तो अच्छा है रोज half an hour at least water supply आती है All the people of the area depend only on a single tap बाप, प्रे, बाप एक नल में पूरे एरिया के लोग depend है Can you imagine what happens लडाई होगी अगर सब के घर में पानी आ रहा तो ठीक है determined to take water from the tap Whenever she get a chance she fills her bucket even if just drop by drop एक एक बून अपना जो chapter का title है न drop by drop वो यहाँ पे आया अगर एक एक बून भी नल आता है तो जो सोनल है वो पानी की bucket भर लेती है Let us find out how many drops will fill a bowl और mug कितनी drop में bowl और mug fill होने वाला है देखना ध्यान से how many drops कितनी drop है 1,2,3 3 drops में क्या आ गया spoon how many spoons will fill the bowl कितने spoon bowl में आ जाएंगे मेरे हिसाब से at least 50 we are just making a guess how many bowls will fill a jug 10 bowls ले आओ तो क्या फिल हो जाएगा jug how many mugs will fill the bucket 25 mug आ जाएंगे तो वो bucket भी fill हो जाएगी it is also just a guess आप आपके इसाब से देख लेना just think if a tap leaks even drop by drop how much water would be wasted ध्यान से समझो अगर नल पूरा बन नहीं हुआ जरा सबी leakage है बून बून पानी भी जाता है तो भी कितना पानी वेस्ट होने वाला है बहुत दिक्कत है water को कभी ऐसा वेस्ट नहीं करना can you think ways of saving water what are your suggestion below यहाँ पे आप आपका suggestion देना आप कैसे water save कर सकते हो पहला तरीका by collecting rain water सबसे पहले तो ऐसा करो क्या collect करना शुरू कर दो rain water को collect करना शुरू कर दो by collecting rain water दूसरा तरीका हम जिससे water save कर सकते हैं by using less water कई बार हम पानी जबरन फेक देते हैं एक bucket में भी ना सकते कई लोग 5-5 bucket में नाते कई लोग shower खोल देते कई लोग tap खोल देते तो आप यह सब करके water को protect कर सकते हो save कर सकते हो have you seen water flowing unnecessary बिलकुल yes बिलकुल बिलकुल जाता ही है unnecessarily water जहां ज़्यादा पानी है वहां बिलकुल waste होता है पक्की बात है यह देखो आप क्या बोलता है draw lines using different color to show which work will be done after the other so that the same water can be reused one example is given क्या काम करना चाहिए ताकि वोई पानी क्या हो जाएगा reuse हो जाएगा यह बाई नहा रही है क्या करो खटिया पे नहो ताकि आपके नहाने का जो पानी है उसी से गाए वगेरा को धो सकते है उनको भी साफ कर सकते है या फिर पेड़ पौधे में पानी डाल सकते है washing hands and face mapping the floor यहाँ पे क्या करना है draw lines using to use water can be used क्या कर सकते है washing fruits and vegetables watering plant क्या कर दो बोले जो आपने fruits, vegetables को wash किया उसी पानी से water को दे दो washing cloths अगर आपने कपड़े दो लिए ठीक है तो क्या कर सकते हो use in the toilet आप उसमें वहाँ पे डाल सकते हो washing hand and face mapping on the floor अगर आपने हाथ पे दो भी लिए तो भी आप क्या कर सकते हो उससे floor वगेरा साफ कर सकते हो समझे बात को यहाँ पे देखना you have given some suggestion to reuse water people use this method only under condition when there is scarcity लोग यह तभी करते हैं जब क्या होती है कम ही होती है do you know one of the reason for the scarcity because people waste it scarcity का एक बहुत बड़ा कारण है water wastage just think how good it would be if everyone got water आपको तो पानी मिल रहा है पर सोचो कितना अच्छा होता अगर पानी सब को मिलता पानी सब को आसानी से उपलब नहीं है mostly in desert area like Rajasthan यहाँ पर हमारा unit 20 भी होता है complete thank you 10 आपानी सादी आप श forum levelका कि करें का कि आसॉ और यहाँ करो कि आए कि अप ça कि कि इ